नमस्कार दोस्तों, Tech Support Pradeep YouTube channel में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करते हैं। दोस्तों, EPS 95 pension बढ़ोतरी को लेकर पैंसठ लाख से भी ज़्यादा जो EPS 95 पेंशनर्स हैं epfo के, उन सभी के लिए दो लेटेस्ट अपडेट हैं और दोनों अपडेट अच्छे हैं, सरकार तक बात पहुंच गई है और आने वाले समय में EPS 95 pension धारकों को जो है एक अच्छी खबर मिल सकती है, क्योंकि EPS 95 pensioners की जो राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी की तरफ से जोर शोर से जो है मांगे उठाई जा रही है और सरकार तक बात पहुंच भी गई है, मंत्रियों के पास, सांसदों के पास, सबके पास। और मानसून सत्र में हो सकता है कि पेंशन बढ़ोतरी को लेकर जो है घोषणा हो सकती है। चलिए दोनों अच्छे अपडेट के बारे में जान लेते हैं, जिससे कि आपको पता रहे कि कहां तक बात पहुंची है EPS 95 pension बढ़ोतरी को लेकर। उससे पहले अगर आप भी EPS 95 pension से संबंधित लगातार अपडेट पाना चाहते हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। दोस्तों, पहला अपडेट निकल के आ रहा है, EPS 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति लखनऊ के प्रतिनिधि मंडल ने आज 3 जुलाई 2021 को रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी से उनके आवास पर भेंट कर ज्ञापन सौंपा, जिसमें श्री के एस तिवारी, श्री राजशेखर नागर, श्री राजीव भटनागर, श्री पी के श्रीवास्तव, श्री दिलीप पांडे एवं श्री उमाकांत सिंह शामिल थे। रक्षा मंत्री जी ने समिति के सदस्यों की पेंशन वृद्धि की मांग एवं अन्य बातों को गंभीरतापूर्वक सुना तथा अपने पीए को निर्देश दिया कि तत्काल इस संबंध में श्रम मंत्री को पत्र लिखे तथा सदन में भी चर्चा का आश्वासन दिया। तो काफी अच्छा अपडेट है। यहाँ पर जो रक्षा मंत्री जी के जो पीए हैं उनको निर्देश दिया है कि श्रम मंत्री जी को जो है पत्र लेटर लिखे और सदन पर इस पर चर्चा हो, इसका आश्वासन दिया है। सदस्यों के इलाज की कोई सुविधा न होने के संबंध में मंत्री जी ने कहा कि मुफ्त चिकित्सा सुविधा हेतु आयुष्मान योजना में जोड़ने के लिए मुख्यमंत्री से बात करूंगा। सदस्यों की समस्याओं को गौर से सुनने के बाद उन्होंने कहा कि 15 अगस्त के बाद आप अपने प्रतिनिधि मंडल के साथ दिल्ली आएं, वहां अन्य संबंधित विभागों के साथ विचार विमर्श होगा तथा प्रधानमंत्री जी को भी अवगत कराया जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हो एक अच्छा संकेत है। हमारे देश के जो रक्षा मंत्री हैं श्री राजनाथ सिंह जी, उनके पास बात पहुंची है, उन्होंने जो है अच्छा आश्वासन दिया है और उन्होंने मुलाकात के लिए 15 अगस्त के बाद जो है बुलाया है। जो EPS 95 pensioners के जो प्रतिनिधि मंडल है उनको दिल्ली और प्रधानमंत्री जी को भी जो है बताया जाएगा कि इसके बारे में पेंशन बढ़ोतरी को लेकर और मुफ्त में यहाँ पर देख सकते हो सदस्य के इलाज की कोई सुविधा न हो, यहाँ पर जो है मुफ्त चिकित्सा सुविधा के लिए भी जो है यहाँ पर मुख्यमंत्री जी से जो है बात करने के लिए यहाँ पर बताया है। और यहाँ पर देख सकते हो EPS 95 pensioners की जो राष्ट्रीय संघर्ष समिति है उन्होंने जो मुलाकात करी है उनकी तस्वीरें आप यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। तो एक अच्छा संकेत है EPS 95 pension धारकों के लिए। और आने वाले टाइम में जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कहा कि आपको जो है पेंशन बढ़ोतरी को लेकर एक अच्छी खबर, एक गुड न्यूज मिल सकती है महंगाई भत्ते को लेकर।
मुफ्त चिकित्सा सुविधा को लेकर। तो पहला अपडेट ये है। चलिए अब जान लेते हैं दूसरे अपडेट के बारे में। दोस्तों दूसरा अपडेट निकल के आ रहा है, तारीख 3 जुलाई 2021 को एनएससी नागपुर जिला अध्यक्ष यशवंत गायकवाड़, नागपुर जिला सचिव दिलीप टाकलकर और एनएससी लीडर बीएम कायदे जी ने रामटेक लोकसभा मतदार संघ के खासदार माननीय कृपाल जी तुमाने इनसे प्रत्यक्ष मुलाकात करके EPS 95 पेंशनर्स की हालात बयान की, उनसे चर्चा की। माननीय कृपाल जी तुमाने इन्होंने कहा कि वे खुद लोकसभा में इस बारे में बयान देकर पेंशनर्स की मांगों के बारे में सकारात्मक निर्णय के बारे में वो प्रयास करेंगे। इसके साथ साथ हमें आश्वासन दिया है और माननीय संतोष जी गंगवार को खत लिखने के बारे में उन्हें पीए को दिशा निर्देश दिए। वार्तालाप होने के बाद हमने उनका धन्यवाद किया और यहाँ पर देख सकते हो। इसके साथ साथ नागपुर लोकसभा मतदार संघ के खासदार एवं केंद्रीय मंत्री जो जिनका नाम है नितिन गडकरी जी, इनसे मिलने का प्रयास किया मगर उनसे मुलाकात ना हो सकी। उनके संपर्क कार्यालय में जो है ज्ञापन सौंपा गया और यहाँ पर आपको यहाँ पर फोटो दिख रही होगी। तो दोस्तों दो अपडेट थे आप सभी EPS 95 पेंशनर्स के लिए और आने वाले समय में देखने वाली बात ये होगी कि सरकार क्या निर्णय लेती है, कब तक जो है पेंशन बढ़ोतरी को लेकर बात जो है सरकार जो है कब निर्णय लेगी। बाकी आगे जो भी कोई नया अपडेट आएगा, जैसे कि हम सारी अपडेट आपके साथ जो है बिल्कुल सही करेक्ट जानकारी शेयर करते हैं, आगे भी सारी अपडेट सारी जानकारी वीडियो के माध्यम से शेयर करेंगे। आपके हिसाब से जो है मानसून सत्र में पेंशन बढ़ने की घोषणा सरकार कर सकती है या फिर नहीं कर सकती, Minimum Pension कितनी होनी चाहिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नए अपडेट के साथ।